Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि कैसे Log4j को यूज करके हम लॉग्स अपने फ्रेमवर्क्स में डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक Log4j की जार डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो आप logging dot apache dot O R G log four J पे जाके उसके अंदर डाउनलोड पेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपाचे की डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप जिप या जी जेड जो भी डाउनलोड करना चाहें वो डाउनलोड करें। मेरे पास पहले से ही है तो मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, बिल्ड पाथ पे कॉन्फ़िगर बिल्ड पाथ, जैसे हम जार ऐड करते हैं, ऐड एक्सटर्नल जार्स करके अपने पाथ पे जाके ये ऐड कर लूँगा। अभी ये मेरे पास प्रेजेंट है तो मैं इसको अप्लाई करके ओके कर दूँगा। अब उसके बाद हम फिर से एक पैकेज बनाएँगे जिसका नाम मैं रख देता हूँ लॉगिंग टेस्ट Log4j या Log4j टेस्ट। तो इसमें मैंने क्या करना है, जैसे हमने लॉगर्स क्लास के लिए इतना कुछ किया था, Log4j ये सब कुछ मेथड्स ऑलरेडी प्रोवाइड करती है। तो ये एक यूटिलिटी है जिसमें आपको खुद से इतना कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो बस एक लॉगर ऑब्जेक्ट बनाना है आपको और उसके बाद आपको अपनी क्लास नेम का आ, नाम सेट करना है। तो लॉगर डॉट गेट लॉगर और यहाँ आपकी क्लास नेम का लेट्स से नाम जो भी हम वो डिफाइन कर देंगे। इसको फाइनल बना सकते हैं। और इसके बाद ये मोस्टली आप कंस्ट्रक्टर में भी डाल सकते हो या आप स्टैटिक ब्लॉक में या एक स्टैटिक फील्ड की तरह यूज कर सकते हो। अब इस लॉगर के साथ आप कोई भी मैसेज डाल सकते हो जो भी आपको डालना है। और इसे अब हम एग्जीक्यूट करेंगे तो आपका कुछ भी वैल्यू नहीं आई। ये इसलिए हुआ क्योंकि जब भी तो यहाँ पर वैल्यू इसलिए नहीं आई क्योंकि हमने कुछ भी डिफाइन नहीं करा, बट आपके इनिशियलाइजेशंस के लॉग्स आए हैं। डिफाइन नहीं करने का मतलब ये है कि हम एक प्रॉपर्टी फाइल बनाते हैं हमेशा Log4j की, और इसके अंदर हम डिफाइन करते हैं डिफरेंट वैल्यूज को, और उस प्रॉपर्टी फाइल का पाथ जो है वो हम यहाँ डिफाइन करते हैं। तो इसको सॉरी यहाँ से अंदर डिफाइन करेंगे। डॉट इसको आप आ, किसी कंस्ट्रक्टर में भी डाल सकते हैं, अभी के लिए मैं यही डाल रहा हूँ। तो आप स्ट्रिंग फ़ाइल नेम या कुछ भी दे सकते हैं Log4j dot properties और उसके बाद आप इसकी प्रॉपर्टी को यहाँ डिफाइन करेंगे। और फिर जब वो प्रॉपर्टी से वैल्यू रीड करेगा तो ये एक्शन परफॉर्म होगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ web driver driver equal to new Chrome driver और इसके बाद इसको इंपोर्ट करके मैं इसे ट्राई कैच में डाल रहा हूँ। अभी जेनरिक एक्सेप्शन ले लेते हैं। तो ऐसा है, यहाँ प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इसकी जगह हम लॉगर में ये भी प्रिंट कर सकते हैं, लॉगर डॉट इन्फो। पर इन्फो एक मैसेज नहीं है पर्टिकुलर एक्सेप्शन के लिए, तो हम फैटल यूज करेंगे इन एक्सेप्शन ब्लॉक, ये लिख सकते हैं। यहाँ लॉगर डॉट इन्फो हम यहाँ डालेंगे इनवोकिंग ब्राउजर, तो ये एक्सेप्शन में जाएगा क्योंकि हमने सिस्टम डॉट सेट प्रॉपर्टी नहीं की। पर इससे पहले हमें प्रॉपर्टी फ़ाइल में वैल्यूज डिफाइन करनी होंगी। तो यहाँ पर हम प्रॉपर्टी फ़ाइल में जाके वैल्यूज डिफाइन करेंगे। तो ये मेरी वैल्यूज हो गई। इसमें डिफरेंट वैल्यूज हैं, log4j dot root logger, ये क्या कह रहा है कि ये डीबग मोड में बाय डिफॉल्ट चलना चाहिए और कंसोल और फाइल दोनों में प्रिंट होना चाहिए। तो पहले इसको चेक करते हैं। तो मैं यहाँ रन कर रहा हूँ, तो इन्वोकिंग ब्राउजर के बाद एक्सेप्शन ब्लॉक में चला गया। यहाँ पर हम चाहे तो ये लिख सकते हैं ब्राउजर इन्वोक्ड। अब एग्जीक्यूट करेंगे तो ब्राउजर इन्वोक नहीं आया, इन्वोकिंग ब्राउजर एक्सेप्शन ब्लॉक यहाँ चला गया, यहाँ से सीधा यहाँ, क्योंकि यहाँ पर एरर है हमें पता है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको स्टेड आउट को हटा देता हूँ और फिर एग्जीक्यूट करता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास कुछ भी नहीं आ रहा कंसोल में। ऐसा क्यों है? क्योंकि मैंने यहाँ पर कहा कि स्टेड आउट मत करो। और फिर अब यहाँ पर एग्जीक्यूट करूँगा S T S T D out लिख के तो यहाँ कंसोल में प्रिंट होने लग जाएगा। और यहाँ पर मेरी जो फ़ाइल है Log4j application dot block इसमें प्रिंट हो रहा है। ये फ़ाइल मैंने कहाँ दी है? ये मैंने यहाँ दे रखी है। और कह रहा है कि जब एक के भी साइज़ हो जाए तो इसे रीलोड कर दो। तो इसको हम बढ़ा देते हैं लेट्स से साइज़ को। तो अब ये एक के बी से ज़्यादा हो गया साइज़ इसका। तो जब मैं अब दोबारा एग्जीक्यूट करूँगा तो ये फ़ाइल खाली हो जाएगी। तो मैंने दोबारा एग्जीक्यूट किया, कंसोल में प्रिंट हुआ और ये फ़ाइल खाली हो गई और यहाँ पर ये प्रिंट हुआ। अगर मैं इसको 10 के बी करूँगा तो ये 10 के बी तक ही जाएगी। ये मेरा फ़ाइल नेम हो गया। ये कह रखा है कि ये अपेंड करे। अगर आप चाहे कि नया लिखे हर बारी तो यहाँ पर चेंज कर सकते हैं आप इसको। और मैक्सिमम बैकअप इंडेक्स 10 है, लेआउट मेरा पैटर्न और उसके बाद डेट। ऐसे ही मेरा सेम कंसोल के लिए है। तो यहाँ पर हमने ये डिफाइन कर रखा है। तो इसके बाद आप लेवल जो है आपका, ये देखिए, जो यहाँ इन्फो और फेटल आ रहा है, डीबग नहीं आ रहा, इन्फो फेटल। लेकिन अगर यहाँ पर आप डीबग की जगह इन्फो नहीं देते हैं या डीबग देते हैं तो ही डीबग आएगा, जबकि डिफ़ॉल्ट ये है, बट हमेशा ये नहीं रहेगा। अगर आप कुछ और दे देते हैं लेवल को तो वो लेवल चेंज हो जाएगा। बाकी अब इसमें बहुत सारे फीचर्स है लॉगर में, और इसके अलावा आप जैसे लेवल सेट कर रहे थे, हम पहले प्रायोरिटी सेट कर रहे थे, ये सब कुछ आप Log4j के थ्रू कर सकते हैं और इसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे पहले हमने अपनी यूटिलिटीज बनाई थी लॉगर क्लास के केस में, इसमें आपको ऐसा कुछ नहीं करना। तो हमने देखा कि Log4j को यूज करके हम कैसे प्रिंट कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.